सरकार तो टीवी, रेडियो है और डी एम को ये आदेश दे दिए, स्कूल के सभी प्रशासन को ये निर्देश दिए कि जब तक पढ़ाई नहीं होगा फीस नहीं लेना है, लेकिन ऐसा नहीं है। पुनः यह कहा गया कि ऑनलाइन अगर पढ़ाया जाता है तो स्कूल पैसा ले सकती है, लेकिन एंड्रॉइड फ़ोन जब गार्जियन के पास नहीं है, कुछ बच्चे के पास है भी तो नेटवर्क नहीं मिलता है। ऐसी स्थिति में स्कूल प्रशासन को क्या पैसा लेना उचित है? और स्कूल के जो प्रशासन है, वहाँ के चेयरमैन है, प्रिंसिपल है, वो पैसा का डिमांड करते हैं। अस्सी परसेंट घर में एंड्रॉइड फ़ोन नहीं है। इस अवस्था में सरकार को यह जो है स्कूल प्रशासन को निर्देश देना चाहिए कि पैसा नहीं लेना चाहिए।
देखिए, प्राइवेट स्कूल वाले lockdown लेके जो स्कूल बंद है तो उसमें इन्होंने जो ऑनलाइन पढ़ाई की व्यवस्था की है, उस व्यवस्था के तहत अगर बच्चे फायदा उठाते तो सही बात है, लेकिन वो तो पढ़ाई कर करते हैं, लेकिन बच्चे के जिस बच्चे घर में रहते हैं वहाँ टावर मौजूद नहीं रहता है, बच्चा सर जी सर जी कहते रहते हैं, उनका क्लास समाप्त होता है, तो बच्चे तो समझ नहीं पाते हैं उनकी पढ़ाई को, तो कहीं ना कहीं बच्चे के लाइफ के साथ खिलवाड़ होता है।
जी।
और स्कूल प्रशासन ने तय कर लिया है कि हम ऑनलाइन पढ़ाई करके बच्चे को और बच्चे के अभिभावक को दिखलाएंगे कि हम क्लास कर रहे हैं, और एक समय आएगा जब lockdown जब खुलेगा तो मोटी रकम में उसका फीस जो है सो लेंगे। ये सरासरी स्कूल प्रशासन का मनमानी है। हम प्रशासन से और सरकार से मांग करते हैं कि इस पर अविलंब रोक लगावे और बंद अवधि में स्कूल प्रशासन अगर फीस लेना चाहता है तो उस पर रोक लगा दे, उससे वंचित किया जाए, यही हमारा मांग।
क्या लगता है आपको प्राइवेट स्कूल में जो ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है अभी, उसमें आप क्या सोचते हैं, क्या आप लोगों की तरफ से मांग है सरकार से?
जी। हम लोग की सरकार तरफ से मांग है, जो भी प्राइवेट स्कूल हैं और प्राइवेट स्कूल की संस्था है, उनके द्वारा lockdown की अवधि में फ़ी मांगा जा रहा है और उनके द्वारा कहा जा रहा है जो ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है, लेकिन जितने भी गरीब बच्चे हैं या मध्यम वर्गीय बच्चे हैं, उनके अभिभावक के पास जो फ्री का एडमिशन करवा रहे हैं, उनके पास सभी के पास तो ऐसा नहीं है जो सबके पास एंड्रॉयड मोबाइल होगा, तो फिर बच्चे पढ़ेंगे कैसे?
हाँ, हाँ। हुँ। हुँ।
और जिनके पास भी होगा उनको टावर नहीं मिल पा रहा है, तो इस स्थिति में अभिभावक कैसे उनको मतलब इस अवधि का पैसा दे पाएंगे, lockdown की अवधि का पैसा। इसलिए हम सरकार से यही मांग कर रहे हैं, जो lockdown की जो भी जितनी भी अवधि हो उसमें स्कूल प्रशासन, प्राइवेट स्कूल की जो व्यवस्थापक हो, उनसे मांग कर रहे हैं, सरकार से मांग कर रहे हैं इनकी lockdown की अवधि का फीस माफ़ किया जाए।
हुँ। हुँ।